आज के लेक्चर को शुरू करने से पहले हम जो पिछले वाला लेक्चर था उसके कुछ की पॉइंट्स की डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये है कि जो एक क्रिस्टल लैटिस होती है वो पॉइंट्स की बनी हुई होती है और ये पॉइंट्स टू डी में भी हो सकते हैं और थ्री डी में भी हो सकते हैं। अब उन उन पॉइंट्स के ऊपर जब हम एटम्स को प्लेस करते हैं तो फिर एक क्रिस्टल स्ट्रक्चर जो है वो जनरेट होता है, यानी कि एक क्रिस्टल लैटिस प्लस एटम्स जिनको हमने बेसिस कहा था मिलके जो है वो एक क्रिस्टल स्ट्रक्चर जो है वो बनाते हैं। अब नेक्स्ट आता है क्रिस्टल सिस्टम। तो जो क्रिस्टल सिस्टम होता है वो करेक्टराइज होता है by the symmetry properties of the crystal structure. अब जो क्रिस्टल सिमेट्री है वो बेसिकली रिफ्लेक्शन होती है इंटरनल एटॉमिक स्ट्रक्चर की। तो जो क्रिस्टल सिमेट्री है बेसिकली वही बेस करती है कि हमने किसी भी क्रिस्टल को uh, की को कितने हिस्सों में डिवाइड करना है, यानी कि कितने उसके डिफरेंट ग्रुप्स होने चाहिए और उसकी डिफरेंट क्लासेस होनी चाहिए। जैसा कि थ्री डायमेंशन में हमारे पास जो है वो सेवन जो है वो क्रिस्टल सिस्टम्स होते हैं और फोर्टीन जो है वो ब्रेविस लैटिसेस होती हैं। अब नेक्स्ट हम लोगों ने बेसिकली इन्हीं सेवन क्रिस्टल सिस्टम्स को पढ़ना है और फोर्टीन ये जो ब्रेविस लैटिसेस हैं इनको पढ़ेंगे, यानी कि हम बारी बारी हर एक क्रिस्टल सिस्टम और उनकी जो ब्रेविस लैटिस है उसकी डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Cubiccrystalsystem के बारे में। Cubiccrystalsystem. अब देखें, जो अगर हमारे पास ये एक लैटिस पॉइंट है और बाकी इसके साइड्स पे ये जो डिफरेंट लैटिस पॉइंट्स हैं, तो जो क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस हैं ए बी और सी जो कि ड्रॉ ड्रॉ हमने किए हैं from one of the lattice points, वो डिटरमिन करते हैं size and shape of the unit cell. अगर तो A is equals to B is equals to C है और alpha is equals to beta is equals to gamma that is equals to 90 degree, और अल्फा बीटा और गैमा जो है वे एंगल्स हैं इन लैटिस ए बी और सी के दरमियान में, तो फिर हम क्या कहेंगे कि ये वाला जो क्रिस्टल सिस्टम है ये एक Cubiccrystalsystem है, यानी कि ये बेसिकली एक जो लैटिस है वो सिंपल क्यूबिक है और जो सिस्टम है वो एक Cubiccrystalsystem होगा। तो um, इसी तरह से ये जो ए बी एंड सी और अल्फा बीटा और गैमा जो है इनको हम कहते हैं लैटिस पैरामीटर्स। इसको हम कहेंगे लैटिस पैरामीटर या इसको हम लैटिस कांस्टेंट भी कहते हैं of a unit cell, lattice constant या फिर lattice parameter of a unit cell. क्या ए बी और सी, अल्फा बीटा और गैमा जो है यानी कि जो उनके एंगल्स हैं, इन सबको हम क्या कहेंगे, they are known as the lattice parameters और लैटिस कांस्टेंट।
अब हम अगर ब्रेविस लैटिस की बात करते हैं, यानी कि क्यूबिक सिस्टम में जो ब्रेविस लैटिसेस हैं, तो क्यूबिक सिस्टम में ब्रेविस लैटिसेस जो है वो तीन तरह की होती हैं। अगर तो हमारे पास यूनिट सेल जब क्यूबिक है और एटम्स जो हैं उसके लाई कर रहे हैं एट द कॉर्नर्स, ये वाला मिसिंग हो गया एटम, तो अगर एटम्स लाई कर रहे हैं एट द कॉर्नर्स तो इस तरह की जो लैटिस होगी उसको हम कहेंगे सिंपल क्यूबिक। सिंपल क्यूबिक का एक और नाम भी है प्रिमिटिव, और इसकी जो इसकी एक एब्रीविएशन है सिंपल क्यूबिक की एस एंड सी। अच्छा, इसके अलावा जो दूसरी ब्रेविस लैटिस होती है क्यूबिक में वो ये होता है कि उसके अंदर जो एटम्स है वो लाई कर रहे होते हैं एट द कॉर्नर्स। ये जैसे आप देखें क्यूब के कॉर्नर्स के ऊपर लाई कर रहे हैं पूरे के पूरे आ, सारे कॉर्नर्स के ऊपर, और उसके बाद एक एटम जो है वो लाई लाई कर रहा है उसके अंदर दरमियान में, आ, जो कि जो कि उसकी चूँकि बॉडी के अंदर लाई कर रहे है इसलिए हम इसको कहते हैं body centred cubic. Body centred cubic जो है इसकी एक एब्रीवेशन है वो है बी सी सी। और जो थर्ड वन है Bravais lattice cubic, Bravais lattice जो है वो है इसके अंदर एटम्स जो होते हैं वो कॉर्नर्स के ऊपर लाई कर रहे हैं, अगेन एक यूनिट सेल इस तरह से है, और उसके बाद एक क्यूब के अंदर कितने फेस होते हैं, एक क्यूब के अंदर सिक्स फेस होते हैं, और हर जो एटम है वो हर फेस के मिड में लाई करे। मिसाल के तौर पे अगर मैं ये देखें, सबसे पहले मैं ये बॉटम वाला फेस देखती हूँ, तो बॉटम वाले फेस में मैं ये वाला एक एटम लाई कर रहा है, बॉटम के ऑपोजिट जो टॉप वाला फेस होगा उसके दरमियान में ये एक एटम लाई कर रहा है। अब मैं राइट साइड पे देखूं तो राइट साइड वाला जो फेस है उसके दरमियान में एक ये एटम लाई कर रहा है, और इसी तरह से फिर उसके ऑपोजिट लेफ्ट वाले में ये एक एटम लाई कर रहा है। और अब क्या रह गया, फ्रंट साइड, फ्रंट साइड के दरमियान में ये एटम लाई कर रहा है और बैक पे वो वाला एटम लाई कर रहा है। तो जो ये वाला इस तरह से जो अरेंजमेंट होगी ब्रेविस लैटिस, इसको हम कहते हैं फेस सेंटर्ड क्यूबिक, या इसको हम कहेंगे, इसकी एब्रीवेशन जो है वो है एफ सी सी। अब जो दूसरा क्रिस्टल सिस्टम है वो है tetragonal crystal system. Tetragonal crystal system में अब क्या है कि जो हमारे पास लैटिस पैरामीटर्स थे, अगर तो ये अगेन उसी तरह से एक ले लैटिस पॉइंट्स हैं, ये लैटिस पॉइंट्स हैं और इस तरह से लैटिस पॉइंट्स हैं। अगर तो जो ये वाला लैटिस पैरामीटर है ए, वो वाला लैटिस पैरामीटर बी के इक्वल है लेकिन वो सी के इक्वल नहीं है, यानी कि A is equals to B और that is not equals to C, लेकिन एंगल्स जो हैं alpha is equals to beta is equals to gamma that is equals to 90 degree. जब इस तरह की सिचुएशन है तो um, जो जो um, जो यूनिट सेल है, जो क्रिस्टल लैटिस है, उसको हम कहेंगे सिंपल टेट्रागोनल।
और ये जो पूरे जिसमें हम लैटिस पैरामीटर्स की भी बात करते हैं, क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस कह लो, और जो एंगल्स हैं ये ये दोनों क्या है, ये यानी कि एक्सिस एंड द एंगल्स, इसको हम कहते हैं लैटिस पैरामीटर्स। तो तो ये पूरा जो एक क्रिस्टल सिस्टम जो बनाते हैं उसको हम कहते हैं टेट्रागोनल क्रिस्टल सिस्टम। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप ये देखिए जैसे ये वाली अगर लेंथ ए है, ये वाली लेंथ बी है और ये वाली लेंथ जो अपवर्ड है दैट इज सी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ए है वो बी के इक्वल है but it's not equals to C. So इस केस में इसको हम कहेंगे सिंपल टेट्रागोनल और जो सिस्टम होगा उसको हम कहेंगे tetragonal crystal system. Tetragonal Bravais lattice की अगर हम बात करें तो टेट्रागोनल ब्रेविस लैटिस में इसकी सिर्फ दो लैटिसेस होती हैं। ब्रेविस लैटिस एक होती है सिंपल और एक होती है बॉडी सेंटर्ड। अब आपको पता होगा अभी हमने इससे बिफोर जो क्यूबिक में आपको मैंने बताया था कि सिंपल का क्या मतलब है। सिंपल का मतलब है अगर तो जो जो एटम्स है वो लाई कर रहे हैं एट द कॉर्नर्स, तो इसका मतलब है कि वो सिंपल लैटिस है। तो इस केस में वो सिंपल टेट्रागोनल ब्रेविस लैटिस होगी। जैसे पीछे वाले में हमने उसको सिंपल क्यूबिक कहा था, तो इस केस में वो basically simple tetragonal Bravais lattice है। और इसी तरह से अगर जो एटम है वो लाई कर रहा है, लाई कर रहे हैं at the at the corners, ये इस तरह से कॉर्नर्स, लेकिन उसके बाद एक दरमियान में भी जो कि पूरा उसके अंदर लाई करे तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको कहते हैं बॉडी सेंटर्ड। सो ये बॉडी सेंटर्ड टेट्रागोनल हो गया स्ट्रक्चर। तो हमारे पास इसकी जो नंबर ऑफ आप कह लो कि ब्रेविस लैटिसेस होंगी वो टू होंगी।
अब जो नेक्स्ट है वो है ऑर्थोरोम्बिक क्रिस्टल सिस्टम। अब ऑर्थोरोम्बिक क्रिस्टल सिस्टम में अगर हमारे पास जो क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस हैं वो इस तरह से हैं कि ये अगर हमारे पास एक पॉइंट था और ये ए है बी एंड सी, यानी कि A is not equals to B and that is not equals to C, जो कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, यानी कि तीनों के तीनों आपस में एक दूसरे के बराबर नहीं है, लेकिन जो उनके एंगल्स हैं alpha is equals to beta is equals to gamma वो नाइन्टी डिग्री है। तीनों एंगल्स जो हैं वो इक्वल हैं। इस तरह का जो क्रिस्टल सिस्टम होगा हम उसको कहते हैं orthorhombic crystal system. Orthorhombic Bravais lattice की अगर हम बात करें, यानी कि ऑर्थोरोम्बिक ब्रेविस लैटिसेस, तो इस पे हम देखते हैं कि इस वाले केस में हमारे पास जो ब्रेविस लैटिसेस हैं वो फोर होती हैं। एक तो ये सिंपल, सिंपल का मतलब क्या था, अगर आप आप रिकॉल करें जो पीछे भी हम लोगों ने देखा था कि सिंपल का मतलब ये था कि जो एटम्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ लाई कर रहे हैं at the at the corners.
ठीक है, और वो सिंपल हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, सिंपल ऑर्थोरोम्बिक। इसका मतलब ये है कि ये एस ओ, इसकी जो एब्रीवेशन होगी सिंपल ऑर्थोरोम्बिक। उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं, ये, ये नंबर वन वाली होगी। नेक्स्ट हम देखते हैं जो नंबर टू है वो है end face centred. End face centred जैसे देखिए उसके नाम से ही ऑब्वियस है, उसका मतलब ये है कि जो एंड वाले उसके फेसेस हैं, यानी कि जैसे एक टॉप के ऊपर है और एक ये जो नीचे बॉटम के ऊपर है, उसके दरमियान में एटम जो है वो लाई कर है। कॉर्नर्स के ऊपर तो है ही एटम, लेकिन उसके बाद वो सिर्फ और सिर्फ एक टॉप वाला जो एंड है उसका और एक बॉटम वाला जो एंड वाला फेस है उसके ऊपर लाई कर है, तो उसको हम कहते हैं end, end face centred. End face centred जो है इसकी जो एब्रीवेशन है वो है E, E C, end face centred. तो चूंकि ये ऑर्थोरोम्बिक है इसलिए हम इसको कहेंगे ई सी ओ, ये इसकी एब्रीवेशन है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखते हैं नंबर थ्री वाली जो इसकी ब्रेविस लैटिस है वो कौन सी है, बॉडी सेंटर्ड। बॉडी सेंटर्ड जैसे आप ऑलरेडी इसको जानते हैं, पीछे भी हमने डिस्कशन की है कि जो एटम्स हैं वो लाई कर रहे होते हैं एट the corner, सारे के सारे कॉर्नर्स के ऊपर है, लेकिन उसके बाद एक दरमियान में लाई कर रहा है जो कि उसके बॉडी के अंदर है, इसलिए हम इसको कहते हैं बॉडी सेंटर्ड। बॉडी सेंटर्ड की जो एब्रीवेशन है वो क्या है, बी सी, और चूंकि ऑर्थोरोम्बिक है सो बी सी ओ इस केस में हो जाएगी। ओके, सो जो लास्ट वाली इसकी ब्रेविस लैटिस है वो कौन सी, नंबर फोर्थ वाली कौन सी है, वो है फेस सेंटर्ड। फेस सेंटर्ड भी हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं कि उसमें क्या है कि आ, आ, जो, आ, जो एटम्स है वो लाई कर रही है एट the corners, और उसके अलावा उसके जो फेस हैं, इसके भी कितने फेस हैं, चूंकि थ्री डायमेंशन में तो इसके भी सिक्स फेस हैं, तो आ, उन सिक्स फेस के दरमियान के ऊपर जो है वो एटम जो है वो लाई कर रहे हैं, तो इस तरह की जो ब्रेविस लैटिस होगी उसको हम कहेंगे फेस सेंटर्ड। फेस सेंटर्ड की एब्रीवेशन क्या है, एफ सी, और चूंकि ये ऑर्थोरोम्बिक है सो एफ सी ओ। अब हम जो नेक्स्ट Crystal System की बात करते हैं वो है रोम्बोहेड्रल, रोम्बोहेड्रल और ट्राइगोनल, दो इसके नाम है, रोम्बोहेड्रल और ट्राइगोनल। अच्छा, अब इसमें अगर जो क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस हैं वो जब लैटिस पॉइंट्स आपस में मिलते हैं तो इस तरह से अगर सिचुएशन होती है कि A is equals to B is equals to C, यानी कि ए और बी और सी तो एक दूसरे के बराबर है, लेकिन जो अल्फा और बीटा यानी कि जो एंगल्स हैं alpha is equals to beta that is equals to gamma, लेकिन ये जो एंगल्स हैं that is not equals to 90 degree, angles 90 degree के नहीं है। मे बी आपको इधर से देख के लग रहा हो कि जो यूनिट सेल बन रहा है वो तो हमें इस तरह से लग रहा है कि 90 डिग्री का, लेकिन जो इसके ट्राइगोनल में जो हमें हमारे पास इनके एंगल्स हैं वो 90 डिग्री के इक्वल नहीं होंगे, तो जो यूनिट सेल बनता है उसको हम कहते हैं रोम्बोहेड्रल या फिर उसका दूसरा नाम है ट्राइगोनल।
और इसके अंदर सिर्फ एक ही ब्रेविस लैटिस होती है जिसको हम कहेंगे सिंपल। सिंपल सिंपल का मतलब क्या होता है कि जो बेसिकली एटम्स होते हैं वो लाई कर रहे हो, कर रहे होते हैं एट द कॉर्नर्स ओनली, इसलिए सिर्फ इसकी जो ब्रेविस लैटिस है वो सिर्फ वन है, एक ब्रेविस लैटिस है जिसको जो कौन सी है, सिंपल सिंपल ब्रेविस लैटिस होगी इसकी रोम्बोहेड्रल की केस में। ओके, जो नेक्स्ट वाला क्रिस्टल सिस्टम है वो है हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम। अच्छा, हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम के जो लैटिस पैरामीटर्स हैं वो है कि A is equals to B and that is not equals to C। दो उसके लैटिस पैरामीटर एक दूसरे के इक्वल है। इसी तरह से उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो एंगल्स हैं यानी कि alpha is equals to beta that is equals to 90 degree और जो थर्ड वन है gamma that is equals to 120 degree. इस तरह वाली सिचुएशन को हम कहेंगे हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम। अब जो हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम में जो बेसिकली यूनिट सेल है वो या तो क्यूबिकल हो सकता है या फिर वो हेक्सागोनल टाइप होगा। तो जो क्यूबिकल वन है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बोल्ड लाइन से उसको रिप्रेजेंट किया हुआ है, ये वाला जो है जिसकी मैं नीचे बेस को अभी सिर्फ शो कर रही हूँ जो कि बोल्ड से लाइन से रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो जो हेक्सागोनल वाला यूनिट सेल होगा बेसिकली वो किस तरह से बनता है, वो तीन क्यूबिकल यूनिट सेल्स को मिलके बनेगा। अब वो तीन क्यूबिकल यूनिट सेल्स कौन से हैं, अगर आप अपनी वीडियो को थोड़ी सी देर यहाँ पॉज करें और आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ओके, जो तीन क्यूबिकल यूनिट सेल्स होंगे वो ये होंगे जिनको मैं शेड कर रही हूँ। एक तो ये हो गया और सेकेंड वाला ये है और थर्ड वन ये है। तो ये जो तीन क्यूबिकल यूनिट सेल्स हैं ये मिलके एक हेक्सागोनल यूनिट सेल बना रहे हैं और उसके अंदर जो लैटिस पॉइंट्स हैं वो लाई कर रहे हैं एट द कॉर्नर्स, ये जो कॉर्नर्स हैं, और उसके अलावा at the centre of the hexagonal face of the two hexagonal face, क्योंकि एक तो ये नीचे वाला फेस हो गया और उसके बाद एक ये जो ऊपर वाला है ये, तो उसके दरमियान में भी वो लाई कर रहा है। तो इस तरह का जो यूनिट सेल होगा और इस तरह का पूरा जो सिस्टम होगा उसको हम हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम कहते हैं। इसके अलावा जो इसमें ब्रेविस लैटिस होगी वो सिर्फ और सिर्फ एक है जो कि सिंपल ब्रेविस लैटिस होगी, जिसको हम कहेंगे सिंपल प्रिमिटिव, यानी कि प्रिमिटिव का वर्ड भी यूज करते हैं, या फिर यह है कि सिंपल हेक्सागोनल ब्रेविस लैटिस। जो नेक्स्ट है वो है monoclinic crystal system. Monoclinic crystal system में जो है अगर हमारे पास क्रिस्टलोग्राफिक एक्सिस इस तरह से हैं कि ए जो है वो बी के भी बराबर नहीं, यानी कि तीनों के तीनों एक्सिस एक दूसरे के इक्वल नहीं है, लेकिन जो एंगल्स हैं वो दो एंगल्स एक दूसरे के इक्वल हैं, यानी कि अल्फा और गैमा, ये वाला एंगल अल्फा और गैमा अगर ये 90 डिग्री के हैं और that is not equals to beta, तो फिर जो इस तरह की आ, का जो यूनिट सेल बनेगा उसको हम कहेंगे मोनोक्लिनिक। और जो लैटिस पैरामीटर्स हैं और आ, पूरा जो सिस्टम बनेगा इससे जो जनरेट होगा उसको हम कहेंगे मोनोक्लिनिक क्रिस्टल सिस्टम।
मोनोक्लिनिक क्रिस्टल सिस्टम में यानी कि मोनोक्लिनिक जो ब्रेविस लैटिसेस होंगी वो दो होती हैं ब्रेविस लैटिस। एक है सिंपल, ठीक है। सिंपल का क्या मतलब था कि जो लैटिस जो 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 एटम्स है वो लाई कर रहे हैं उसके कॉर्नर्स के ऊपर जो यूनिट सेल सा बनता है जिसको हम मोनोक्लिनिक कहेंगे। तो एक तो सिंपल हो गया, एक था, एक इसकी होगी end face centred. End face centre भी ऑलरेडी हम जो है पहले की डिस्कशन कर चुके हैं कि जो उसके एंड वाले फेस हैं, मिसाल के तौर पे जैसे ये एंड वाला फेस ऊपर का और ये जो नीचे का, तो उनके दरमियान में भी जो है वो एटम्स लाई करें और other than the other than lying at the corners. तो इस तरह की जो ब्रेविस लैटिस होगी उसको हम एंड फेस सेंटर्ड कहेंगे। और इस केस में जो मोनोक्लिनिक में जो नंबर ऑफ ब्रेविस लैटिस होंगी वो टू होंगी, simple and end face centred. अब जो लास्ट हमारा क्रिस्टल सिस्टम है वो है ट्राइक्लिनिक क्रिस्टल सिस्टम। अब ट्राइक्लिनिक क्रिस्टल सिस्टम में अगर तो हमारे पास जो यूनिट सेल बन रहा है उस वो इस तरह से है कि उसमें जो लैटिस पैरामीटर्स हैं वो तीनों के तीनों एक दूसरे के इक्वल नहीं है, यानी कि A is not equals to B, that is not equals to C, और उसके बाद वो जो उनके कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं यानी कि alpha is not equals to beta, that is not equals to gamma and that is not equals to 90 degree. So इस तरह की जो सिचुएशन होगी, इस तरह से जो यूनिट सेल जनरेट होगा उसको हम कहेंगे ट्राइक्लिनिक क्रिस्टल लैटिस, और जो पूरा सिस्टम होगा उसको हम कहेंगे ट्राइक्लिनिक क्रिस्टल सिस्टम। और इसके भी जो ब्रेविस लैटिस है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही सिंपल है, यानी कि ब्रेविस लैटिस भी ट्राइक्लिनिक में एक सिंपल ही ब्रेविस लैटिस है और कोई इसकी ब्रेविस लैटिस जो है वो नहीं होती। सो, इस केस में भी जो नंबर ऑफ ब्रेविस लैटिस है वो बेसिकली वन है। ओके, जो ये हमारी जो लास्ट स्लाइड है इसमें एक कंक्लूडिंग स्लाइड है। इसमें हम अब रिकॉल करते हैं कि जो भी हमने क्रिस्टल सिस्टम्स पढ़े हैं uh, उन सारे क्रिस्टल सिस्टम्स को uh, एक दफ़ा से रिकॉल करते हैं और उनके सारे लैटिस पैरामीटर्स को। और हमारे पास uh, कितने क्रिस्टल सिस्टम्स हैं? सेवन क्रिस्टल सिस्टम्स हैं। आप अगर अपनी वीडियो को आप थोड़ी सी देर के लिए पॉज करें और उनको रिकॉल करें कि वो कौन कौन से सिस्टम्स हैं। ओके, जो सेवन क्रिस्टल सिस्टम्स हैं हमारे पास वो है cubic, tetragonal, orthorhombic, rhombohedral और trigonal, hexagonal, monoclinic and trigonal. अब अगेन थोड़ी सी देर वीडियो पॉज करें और उनके लैटिस पैरामीटर्स को ज़रा थोड़ा रिकॉल करें। ओके, अब आप देखें लैटिस पैरामीटर सारे जो हमने ऑलरेडी उसकी डिस्कशन की है वो यहाँ पे सारे आपको जो है वो आप टैली कर सकते हैं कि ओके ये इसके सारे लैटिस पैरामीटर्स हैं। अगेन थोड़ी देर वीडियो पॉज करें और देखें इसकी कितनी ब्रेविस लैटिसेस हैं।
ओके, जो ब्रेविस लैटिसेस हैं क्यूबिक के लिए वो कौन सी थी? Simple body centre and face centre यानी कि ब्रेविस लैटिस क्यूबिक के लिए जो है वो हमारे पास थ्री है। और टेट्रागोनल के लिए सिंपल एंड बॉडी सेंटर्ड यानी कि टू है। और ऑर्थोरोम्बिक के लिए simple body centred end and face centre कितनी? फोर होगी। और रोम्बोहेड्रल या उसका ट्राइगोनल जो है उसके लिए हमारे पास ब्रेविस लैटिस सिंपल यानी कि वन और हेक्सागोनल के लिए हमारे पास जो है वो सिंपल और वन यानी कि number of Bravais lattice one है जो कि सिंपल है। मोनोक्लिनिक के लिए सिंपल एंड एंड सेंटर्ड यानी कि इसकी टू होगी ब्रेविस लैटिस ट्राइगोनल के लिए भी वन। अब आप इन सबको काउंट करें तो कितनी बन गई? um, um, या फोर्टीन। सो हमारे पास फोर्टीन ब्रेविस लैटिसेस हैं और सेवन Crystal Systems हैं टोटल। ओके, सो ये नेक्स्ट वाले में, नेक्स्ट वाला जो टेबल है इस पर आप देख सकते हैं मैंने एब्रीवेशन जो कि ऑलरेडी हम इनको, इनके नाम, इनके एब्रीवेशन में ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, वो आप एक तरह से यहाँ से दोबारा से देख सकते हैं।
फाइनल स्लाइड, ये एक पीरियोडिक टेबल है। आप इसको देख सकते हैं कि पीरियोडिक टेबल में कौन से वाले एलिमेंट्स कौन से वाला स्ट्रक्चर बना रहे हैं, क्रिस्टल स्ट्रक्चर, वो आप एकदम से व्यू कर सकते हैं। यहाँ पे साइड के ऊपर आप को वो एक तरह से प्रोवाइड भी कर दिया कि कौन से वाला कलर है और वो कौन से वाला स्ट्रक्चर बना रहा है, आप यहाँ से देख सकते हैं। और सेकेंडली यहाँ पे आप ये देखें कि जो वाइट कलर में है ये वो वाले एलिमेंट्स हैं जिनका क्रिस्टल स्ट्रक्चर अभी तक अननोन है या हम उनके बारे में इतने क्लियर नहीं है कि कौन सा वाला वो स्ट्रक्चर बनाते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट एक और आप देखो, यहाँ पे ये एक है double hexagonal close pack structure और एक है diamond cubic. So double hexagonal close pack structure भी बेसिकली दो एट सी पी यूनिट सेल्स होते हैं जो कि स्टैक होते हैं on the top of each other. इसी तरह से जो डायमंड है वो भी एक स्पेशल केस होता है क्यूबिक स्ट्रक्चर का, और इस वाले कोर्स में हम डायमंड स्ट्रक्चर को अलग से स्टडी भी करेंगे।